सहीद आजम भगत सिंग को जब फासी की सजाज सुनाई गई तो उनके भाई उदास थे एक लाइन कहके अपनी बात खतम करूँगा उन्होंने अपने भाई कुलतार सिंग को चिठी लिखी और चिठी के अंत में लिखा जफा का मतलब होता है अत्याचार उन्होंने अपने भाई को लिखा उन्हें ये फिक्र है हर दम नया तरजे जफा क्या है हमें भी शौक है देखें सितम की इंतिहां क्या है हमें भी शौक है देखें सितम की इंतिहां क्या है और हमने तो कहा था पुधान मंत्री जी हम आपकी यातना के पैमाने को चेक करना चाहते हैं रुके नजो रुके नजो जुके नजो दबे नजो मिटे नजो हम वो इंकलाब है, जुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमी तो खौब है हम वो इंकलाब है, जुल्म का जवाब है, हर शहीद हर गरीब का हमी तो ख्वाब है रुके न जो, जुके न जो, जी रहे हैं इसलिए कि प्यार जग में जी सके आदमी का खून कोई आदमी न पी सके माली को, माली को मजूरी के, नौकरों हुजूरी के फर्क को मिटाएंगे, समानिता को लाएंगे रुके न जो, जुके न जो, दबे न जो, मिटे न जो हम वो इंकलाब है, जुल्म का जवाब है, हर शहीद हर गरीब का हमें तो खून है, रुके न जो, जुके न जो मानते नहीं है फर्क हिंदु मुसल्मान का जानते हैं रिष्टा इनसान से इनसान का जाती के, धर्म के, भाशा और वेस के दुन्द को मिटाएंगे, समानता को लाएंगे रुके न जो, रुके न जो, जुके न जो दबे न जो, मिटे न जो हम वो इंकलाब है, जुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमें तो खून है रुके न जो, जुके न जो, रुके न जो, जुके न जो भारात माताकी, एंकलाब, अर्वेंद कैजरिवार, आमादमी पाटी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद साथियों सभीयों तयारी करिए, साथ अप्रेल को जंदर मंतर में सत्यागरा की तयारे, अब लडाई में संजय सिंपी हमारे साथ हैं, समेश साथ अप्रेल को पहुंचेंगे जंदर मंतर, बहुत धन्यवाद, एंकलाब, जिंदा बद झाल